हमारे साथ है आरजेडी सांसद Manoj jha. Manoj jha, आप बिहार जो है पानी में डूबा हुआ है, पटना में सड़कों पर मगरमच्छ घूम रहे हैं,
देखिए, बिहार पानी में डूबा हुआ है, ये हकीकत है, लेकिन प्रतीक के रूप में चुल्लू भर से ज़्यादा पानी वहाँ की सरकार को उपलब्ध है। वहाँ की सरकार को ये सोचना चाहिए कि आपदा प्रबंधन के नाम पर सिवाय कागजी कार्रवाई के आपने क्या किया। क्योंकि बिहार के जो हालात, अभी मैं आया हूँ, कल की सुबह मैं यहाँ पहुँचा हूँ, सहरसा से लेकर के पटना तक कोई इलाका ऐसा नहीं था जहाँ अफरा तफरी, जान माल का नुकसान मैंने नहीं देखा। और मैं सीधे तौर पे मानता हूँ कि हमने कई दफ़ा सवाल किए ड्रेनेज सिस्टम को लेकर, सीवर सिस्टम को लेकर के, लेकिन सरकार को लगता है ना कि बिना सिविक कम्युनिटीज़ पर काम किए हुए भी ईवीएम का एक फार्मूला है जिसमें अन्य मुद्दों की में तफसील से जाकर के आप वोट ले लेते हैं। तो जाहिर है क्या हो रहा है, जान माल का नुकसान हो रहा है। लेकिन फिर भी उम्मीद की जाएगी कि 5 दिन बाद लोग ठिके है वाले पोस्टर को उसके इर्द गिर्द बहस करें।
लेकिन नीतीश कुमार तो ये कह रहे हैं कि प्राकृतिक आपदा है तो क्या कर सकते हैं प्राकृतिक आपदा में।
नहीं, बिल्कुल मैं सहमत हूँ 100% कि ये प्राकृतिक आपदा है, लेकिन प्राकृतिक आपदा तब भारी हो जाती है ना जब मानवीय और संवेदनाएं उसके साथ मिल जाएं, मानवीय भूल मिल जाएं। नीतीश जी को स्वीकार करना होगा कि अलर्ट के बावजूद आपने कौन सी तैयारियां की थी। डिजास्टर रिस्पांस का एक मूल मकसद होता है डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस। आप बताएं हमें, डॉजियर दिखाइए कि आपने क्या किया था। सीधे तौर पर प्राकृतिक आपदा कह करके पल्ला झाड़ने से बात नहीं बनेगी।
आपको लगता है कि नीतीश कुमार सुशासन बाबू के नाम से जाने जाते हैं, लेकिन वो सुशासन बाबू कहीं ना कहीं फेल हो गए, नीतीश कुमार फेल हो गए इस मौके पर?
देखिए, मैं सीधे तौर पे ये कहना चाहूँगा कि सिविक एम्यूनिटीज़ को लेकर के जो नज़रिया चाहिए ना, वहाँ सरकार अनुपस्थित है। अब तो हम इस्तीफ़ा भी नहीं मांगते हैं, इस्तीफ़ा मांगने के लिए कोई दिखना चाहिए, वहाँ कुछ भी नहीं दिख रहा है। और चाहे दिल्ली की सरकार हो या पटना की सरकार, इन्होंने एक नायाब फार्मूला अपने प्रयोगशाला में बना लिया है कि किसानी संकट पे बात मत करो, बेरोजगारी पे बात मत करो, शहरों को झील में तब्दील होने दो, आपदा प्रबंधन मत करो, फिर भी चुनाव जीत जाओ। ये ज़्यादा परेशानी का सबब बिहार वासियों के लिए और पूरे पूर्वांचल के लिए।
धन्यवाद। साफ तौर पर कहा कि जो हालात है कहीं से भी नहीं लग रहा है कि सरकार ने इस आपदा से निपटने के लिए कोई तैयारी की थी, और सरकार जो प्रशासन, अगर आप सरकार की बात करें तो नीतीश सरकार कहीं भी दिख नहीं रही है। धीरज ठाकुर के साथ अमित कुमार, दिल्ली, News24।